नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए हिंदी की Pedagogy लेकर के आया हूं इस पेपर सेट में, पेपर सेट नंबर सेवन में, जहां कुछ प्रश्न मैंने संकलित किए हैं और ये प्रश्न जो है CTET की परीक्षा में अक्सर पूछे गए हैं। तो बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं। आपसे अनुरोध है कि आप शुरू से लेकर के लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक बटन हिट कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, CTET की परीक्षा में अक्सर आपने देखा है कि हिंदी की Pedagogy में कोई ना कोई गद्यांश या पद्यांश दिया जाता है और उस पर आधारित कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उसी पैटर्न में मैं आपको ये प्रैक्टिस पेपर सेट करा रहा हूं। यहाँ निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर प्रश्न संख्या एक से छह तक के प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनिए। पद्यांश क्या है, मैं पढ़ता हूं, आप सुनिए। क्या परिचय दूं मैं अपना द्रौपदी, पांचाली, कृष्णा या यज्ञसेनी, सभी संज्ञाएं विशेषण है या संबंध सूचक, कभी गौर किया है तुमने, मेरा कोई नाम नहीं। इस प्रथम काव्यांश को पढ़ करके ऐसा लग रहा है कि द्रौपदी अपने मन की व्यथा को कह रही हैं और वो कहना चाह रही हैं कि मैं अपना परिचय क्या कह करके दूं, अपने को द्रौपदी कहूं, पांचाली कहूं, कृष्णा कहूं या यज्ञसेनी। यज्ञसेनी मतलब जो यज्ञ से पैदा हुई हो। ये सभी संज्ञाएं विशेषण हैं या संबंध सूचक। वे कह रही हैं कि ये सभी जो संज्ञाएं हैं द्रौपदी, पांचाली, कृष्णा और यज्ञसेनी, ये मेरे लिए विशेषण के रूप में काम करती हैं या संबंध सूचक। कभी गौर किया है तुमने? संबंध सूचक मतलब ये किसी न किसी से मेरा संबंध जोड़ती हैं, इसलिए मेरा नाम उस तरह का रखा गया है, या ये विशेषण का कार्य करती हैं मेरे लिए। कभी गौर किया है तुमने, मेरा कोई नाम नहीं। वे कहती हैं कि अगर ये विशेषण के रूप में काम करती हैं, संबंध सूचक के रूप में काम करती हैं, तो ये मेरा तो नाम नहीं हुई, फिर ये मेरी नाम, मेरे नाम के रूप में काम नहीं कर रही हैं, बल्कि विशेषण और संबंध सूचक के रूप में काम कर रही हैं। द्रोणाचार्य के अपमान का बदला चुकाने को पिता को चाहिए था एक योद्धा, और धृष्टद्युम्न जो कि उनके भाई थे के पीछे यज्ञ की अग्नि से औचक ही निःसृत मैं सबको स्तब्ध कर खुद ही प्रयोजन बनती रही आजन्म। अगले काव्यांश में वो कह रही हैं अगले भाग में कि द्रोणाचार्य जो कि उनके पिता महाराज द्रुपद जो कि पांचाल देश के राजा थे, उनकी कन्या थी, उनकी पुत्री थी द्रौपदी जी, तो वो कह रही हैं कि मेरे पिता यानी महाराज द्रुपद जो कि द्रोणाचार्य जो कि उनके बचपन के मित्र थे, से अपमान का बदला चुकाने के लिए पिता को चाहिए था एक योद्धा। मतलब मेरे पिता को एक योद्धा चाहिए था, एक ऐसा वीर पुत्र चाहिए था जो योद्धा हो।
और धृष्टद्युम्न के पीछे, यानी अपने भाई को कह रही हैं जो उनके बड़े भाई थे धृष्टद्युम्न उनसे बड़े थे, उनके पीछे यज्ञ की अग्नि से औचक, औचक मतलब अचानक ही, निःसृत मतलब निकली हुई, मैं सबको स्तब्ध कर खुद ही प्रयोजन बनती रही आजन्म, खुद ही उपयोग की वस्तु बनती रही आजन्म, यानी जन्म से ही सबको स्तब्ध कर। कह रही हैं कि मैं भी धृष्टद्युम्न के पीछे, यानी धृष्टद्युम्न के अग्नि से निकलने के बाद मैं अग्नि से पैदा हुई और यह बात सबको स्तब्ध कर दी, सबको हैरान कर दी और पूरी जिंदगी मैं सबके लिए प्रयोजन बनती रही। सुई की नोक के बराबर भूमि न पाने वालों के औरस, मतलब ऐसी सुई की भूमि की, सुई की नोक के बराबर भी जमीन न पाने वाली माताओं के पुत्रों के लिए भी अब तक मुझ पर उंगलियां उठाते थकते नहीं कि लाखों लोगों की मृत्यु का कारण मैं रही। वे कह रही हैं कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो मेरे ऊपर उंगलियां उठाते हैं और कहते हैं कि महाभारत की लड़ाई में जो लाखों लोग मारे गए उनके पीछे कहीं ना कहीं मेरा, मैं हूं, या उनके लिए, उनके लिए कारण मैं बनी उनकी मौत का। और आगे क्या कह रही हैं, और भी कई कहानियां बुन ली हैं उन्होंने, महज इसलिए कि मैं कभी रोई नहीं, गिड़गिड़ाई नहीं, न मां के सम्मुख जब उन्होंने बांट दिया था पांच बेटों में। अब वहां कुछ बातें हैं जो मैं कहना चाहूंगा। वे कह रही हैं कि लाखों लोगों की मृत्यु का कारण मैं रही, और भी कई कहानियां बुन ली हैं लोगों ने। और क्या कहते हैं वो, उन्होंने महज इसलिए कि मैं कभी रोई नहीं। वो कभी रोई नहीं है और न ही गिड़गिड़ाई है, न मां के सम्मुख, न उस समय जब अर्जुन उन्हें स्वयंवर से जीत करके लाते हैं और लाने के बाद अपनी मां कुंती के पास पहुंचते हैं और मां ने बिना देखे ही कहा कि पांचों भाई बांट लो। और लास्ट में पर, बाद में परेशानी ये होती है कि द्रौपदी कोई वस्तु नहीं थी जिनको किसी पांच लोगों के बीच में बांटा जा सके। द्रौपदी तो एक राजकुमारी थी, अर्जुन की पत्नी एक तरह से कह सकें तो वही थी, अर्जुन ने जिसको स्वयंवर में जीता था। अब ऐसी पत्नी को, ऐसी राजकुमारी को पांचों भाइयों में बांटा जा रहा था सिर्फ इसलिए कि मां ने ऐसा कह दिया था या उनके मुंह से अनायास ही निकल गया था। तो वो कह रही है कि मैंने तब भी नहीं अपना मुंह खोला जब माता कुंती ने हमें पांचों पांचों बेटों में बांट दिया था, और न कुरु सभा में और न उस उन कौरवों की सभा में जहां पांच पांच पतियों के बावजूद मैं अकेली पड़ गई। वे कह रही हैं वहां भी मैंने कुछ नहीं बोला।
जब दुशासन मेरा वस्त्र हरण कर रहा था भरी सभा में, तभी भी मैं अकेली पड़ गई थी पांच पांच पतियों की पत्नी होने के बावजूद भी। तो यह एक दुख व्यंजना है, ये कह सकते हैं कि दुखों की अभिव्यक्ति की गई है। द्रौपदी ने अपने दुखों को व्यक्त करने की कोशिश की है इस पैराग्राफ में। अब इस पर आधारित कुछ प्रश्न है, उसको हम ध्यान से देखेंगे। पहला प्रश्न है, निश्रित शब्द है। देखिए यहाँ थोड़ा सा समय जरूर लगा है, वो इसलिए कि जब तक आप काव्यांश समझेंगे नहीं तब तक उसके नीचे के प्रश्नों को आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। निश्रित शब्द है, निश्रित शब्द क्या है? तत्सम है, तद्भव है, देशज है या विदेशी? तो देखिए जान लीजिए, यह जो है तत्सम शब्द है। तत्सम मतलब ऐसा शब्द जो संस्कृत से आया हुआ है, तो क विकल्प जो है वो सही होगा। दूसरा प्रश्न है, द्रोणाचार्य शब्द का संधि विच्छेद क्या है? द्रोणाचार्य का संधि विच्छेद क्या है? द्रोण और आचार्य दो शब्द यहां पर मिले हैं, तो इस तरह से देखेंगे कि दो ग विकल्प जो है वह सही होगा। तीसरा प्रश्न है, यहां पांचाली से क्या आशय है? पांचाली का मतलब पांच पतियों की पत्नी नहीं होता। पांचाली शब्द पांचाल देश से बना है और वो पांचाल देश की राजकुमारी थी। इस देश के जो राजा थे वो उनके पिता थे जिनका नाम था द्रुपद। तो ख विकल्प जो है वह सही होगा। चौथा प्रश्न देखते हैं, पिता को चाहिए था एक योद्धा, यहां किस योद्धा की बात हो रही है? तो मैंने आपको पहले ही बताया कि यहां धृष्टद्युम्न की बात हो रही थी, घ विकल्प जो है वो सही है। पांचवां प्रश्न है, यज्ञ की अग्नि से कौन उत्पन्न हुआ? कौन उत्पन्न हुआ था? पांचों पांडव तो उत्पन्न नहीं हुए थे, धृष्टद्युम्न उत्पन्न जरूर हुए थे, लेकिन क्या और भी कोई विकल्प सही है वो भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो अभी तक तो ख विकल्प नजर आया है। द्रौपदी, हाँ द्रौपदी भी पैदा हुई थी, लेकिन ये दोनों चीजें अलग-अलग दी गई हैं और इन दोनों चीजों को समाहित किया गया है घ वाले में, तो घ विकल्प सही होगा। धृष्टद्युम्न भी अग्नि से आए थे, पैदा हुए थे, और द्रौपदी भी। आगे आ जाइए, छठवां प्रश्न, कुरुसभा में उपस्थित द्रौपदी के पतियों को क्या कहा जाता है? कुरुसभा यानी कौरवों की सभा में उपस्थित जब वो शतरंज या हम कह सकते हैं चौसर खेलने के लिए गए थे वहां पर पांडव, तो उनको क्या कहा गया? तो उनको कहा गया मित्रों पांडव। ठीक है। सातवां प्रश्न है, सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं। अभिप्रेरित यानी मोटिवेटेड होते हैं, ज्यादा उत्साहित होते हैं। सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं। पहला है जिनकी योजना वयस्क द्वारा बनाई जाती है। ये कोई जरूरी नहीं कि योजना वयस्क द्वारा बनाई जाएगी तभी बच्चे अभिप्रेरित होंगे, तभी बच्चे बच्चे मोटिवेटेड होंगे।
जिनकी योजना बच्चों द्वारा बनाई जाती है, क्या यह सही है कि जो बच्चे योजना बनाएंगे वो हमेशा बच्चों को ही प्रेरित करेगी? ये भी बात गलत है। जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती है, यस, बच्चे उन गतिविधियों द्वारा ज़्यादा अभिप्रेरित होते हैं, ज़्यादा अच्छे एक्टिव होते हैं उन गतिविधियों, उन एक्टिविटीज़ के द्वारा जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती हैं, यानी जो एक्टिविटीज़ में बच्चों का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होता है, ऐसी एक्टिविटीज़ में बच्चे ज़्यादा मोटिवेटेड होते हैं। तो ग विकल्प जो है वो सही होगा, जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती है। जो अध्यापकों के लिए अर्थपूर्ण होती है, नहीं, उनसे बच्चों का क्या लेना देना। अगर वो बच्चों के लिए न होकर के अध्यापकों के लिए एक्टिविटी बनाई जाएगी तो उनसे बच्चे मोटिवेटेड क्यों होंगे भाई? जो बच्चों के लिए बनेगी एक्टिविटी जिसमें ज़्यादातर उनका इन्वॉल्वमेंट होगा, ज़्यादा वो एक्टिव रहेंगे, ज़्यादा उन्हें मज़ा आएगी क्योंकि उनके लिए बनाई गई है, तो जाहिर सी बात है वो उससे ज़्यादा अभिप्रेरित होंगे। ग विकल्प सही था। आठवां प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर किस गतिविधि या किसी खेल के लिए अनुदेशन दिया जाना चाहिए? अनुदेशन मतलब संदेश, आज्ञा आप कह सकते हैं। प्राथमिक स्तर पर, प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है, प्राइमरी सेक्शन पर, इसलिए सेकेंडरी में इस तरह का क्वेश्चन नहीं आएगा, ये प्राइमरी स्तर में इस तरह का क्वेश्चन आता है, फर्स्ट टू फाइव वाले में। प्राथमिक स्तर पर किस गतिविधि या किस किसी खेल के लिए अनुदेशन दिया जाना चाहिए? बच्चों की घर की भाषा या मातृभाषा में। तो प्राथमिक स्तर पर यानी प्राइमरी लेवल पर किस गतिविधि या किसी खेल के लिए अनुदेशन दिया जाना चाहिए? तो किसी गतिविधि या किसी अनुदेशन, किसी खेल के लिए अनुदेशन किसमें दिया जाना चाहिए? बच्चों की घर की भाषा या मातृभाषा में, या द्वितीय भाषा या अंग्रेजी भाषा में, या विद्यालय यानी सेकेंड लैंग्वेज या इंग्लिश में। तीसरा है विद्यालय की भाषा या राज्य की भाषा में। देखिए, बच्चों को अगर हम देखें तो द्वितीय भाषा या अंग्रेजी भाषा में अनुदेशन या संदेश दिया जाएगा तो वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहेगा। विद्यालय में जो भाषा यूज की जाती है अगर वो भी दिया जाएगा तो शायद हो सकता है कुछ बच्चे डाउटफुल कंडीशन में रहें, या जो राज्य में जिस स्टेट में वो विद्यालय है उस स्टेट की भाषा यूज की जा रही है, जरूरी नहीं कि उस स्टेट में उसी स्टेट का बच्चा पढ़ रहा हो, बाहरी राज्य का भी बच्चा पढ़ सकता है। घ है शिक्षक की भाषा या अनुदेशन के माध्यम में, ठीक है, यानी अनुदेशन का माध्यम हो सकता है कि कोई नोटिस दिया जाए, कोई मैसेज भेजा जाए, ठीक, कोई ईमेल भेजा जाए। ये भी जरूरी नहीं कि शिक्षक अपनी भाषा यूज करे या अनुदेशन का कोई माध्यम प्रयोग किया जाए उसी से अनुदेशन दिया जाए।
तो प्राथमिक स्तर पर अगर बच्चों को हमें कोई अनुदेशन देना है, कोई संदेश देना है, कोई ऑर्डर देना है, तो बच्चों की घर की भाषा या मातृभाषा में अगर दिया जा रहा है तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। क वाला बिल्कुल सही है। नौवां देख लीजिए, निम्नलिखित कथन के संदर्भ में, और देखिए ये जो आठवां प्रश्न था ये कहीं ना कहीं आज जो नई हमारी शिक्षा नीति बनी है, शिक्षा नीति हम कह सकते हैं एजुकेशन पॉलिसी 2020, 2020, उसके हिसाब से ये सही भी बैठता है। नौवां देख लीजिए, निम्नलिखित कथन के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? जो नीचे दिया गया कथन है उसके संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है वो कहा जा रहा है। कविता, गीत एवं मंत्र के तरीके हैं जिनसे बच्चे, कविता, गीत एवं मंत्र वे तरीके हैं जिनसे बच्चे क्या करते हैं भाई? शब्द एवं वाक्य संरचना रटते हैं, उच्चारण का अभ्यास करते हैं, या विषय वस्तु के माध्यम से व्याकरण सीखते हैं, या शब्द संपदा बढ़ाते हैं। देखिए, कविता, गीत एवं मंत्र वे तरीके हैं जिनसे बच्चे क्या करते हैं? जिनसे बच्चे विषय वस्तु के माध्यम से व्याकरण सीखते हैं। ठीक है, तो इसमें जो है वह ग विकल्प बिल्कुल सही होगा। क्यों? कविता के माध्यम से शब्द एवं वाक्य संरचना रटते हैं, हाँ रटा जा सकता है कुछ हद तक, लेकिन हर हद तक नहीं। ऐसा नहीं है कि वो वाक्य संरचना सेंटेंस फ्रेमिंग रटते हैं, क्योंकि कविता, गीत और मंत्र में सेंटेंस नहीं लिखा जाता, बल्कि उसमें कविता की पंक्तियां होती हैं। उच्चारण का अभ्यास करते हैं, ऐसी भी बात नहीं है। उच्चारण का अभ्यास पूरी कविता पढ़ करके या मंत्र पढ़ करके नहीं किया जा सकता है। शब्द संपदा बढ़ाते हैं, कुछ हद तक शब्द संपदा, शब्द संपदा बढ़ती है, लेकिन सबसे सही विकल्प क्या है? विषय वस्तु के माध्यम से, यानी कविता के माध्यम से, गीत के माध्यम से, मंत्र के माध्यम से वे क्या सीखते हैं? व्याकरण भी आसानी से सीखते हैं। ठीक है, तो नौवें का जो है वो ग विकल्प जो है वह सही होगा। आगे आ जाते हैं, दसवां प्रश्न है, शिक्षक बच्चों का आकलन करता है या करती है, किस प्रकार से भाई? यह ज्ञात करने के लिए किस लिए करता है या करती है बच्चों का आकलन, बच्चों का मतलब निरीक्षण परीक्षण, यह ज्ञात करने के लिए कि कक्षा में कौन भाषा का श्रेष्ठतम उपयोग करते हैं, या यह पता लगाने के लिए कि बच्चों की सीखने में कहाँ कमी आ रही है, या बच्चों को उसके आगे के अधिगम के लिए सहायता प्रदान करने हेतु योजना बनाने के लिए। अधिगम का मतलब होता है लर्निंग, सीखना।
बच्चे की उसके सहपाठी से तुलना करने के लिए। देखिए, बच्चे की उसके सहपाठी से तुलना करने के लिए तो बिल्कुल नहीं होगा। बच्चों का आकलन या निरीक्षण इसलिए नहीं किया जाता कि उसकी सहपाठी से तुलना की जाती है कि अपने सहपाठी से या अपने क्लासमेट से अच्छा पढ़ रहा है या खराब पढ़ रहा है, ऐसी बात तो बिल्कुल नहीं होती। पहला विकल्प देख लेते हैं, यह ज्ञात करने के लिए कक्षा में कौन भाषा का श्रेष्ठतम उपयोग करता है, इसके लिए भी निरीक्षण नहीं किया जाता, आकलन नहीं किया जाता कि भाषा का में कौन बहुत अच्छा उपयोग करता है कौन नहीं। दूसरा विकल्प है यह पता लगाने के लिए कि बच्चों की सीखने में कहाँ कमी आ रही है, यह कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन तीसरा विकल्प ज़्यादा बेटर है कि बच्चों को उनके आगे के अधिगम, मतलब उनको और सीखने के लिए आगे जो सिखाना है उसमें सहायता प्रदान करने हेतु क्या योजना बनाई जाए। मतलब अब तक जो पढ़ाया गया उसका जब आकलन किया जाएगा तो पता लगेगा कि बच्चा कहाँ तक पढ़ रहा है, कहाँ तक नहीं पढ़ रहा है, और आगे जो हमें स्ट्रैटेजी बनाना है, जो प्लान बनाना है, वो हम किस प्रकार बनाएं, प्लान में क्या चेंजेस चेंजेस करें, स्ट्रैटेजी टीचिंग मेथड में क्या परिवर्तन लाएं, शिक्षण विधि में क्या परिवर्तन लाएं, और क्या-क्या और तरीके अपनाएं जिससे बच्चा ज़्यादा अधिगम मतलब लर्निंग उसकी हो, उसके लिए क्या चीज़ और बेनिफिटेबल होगी, क्या प्लान बेटर होगा, इसलिए तो ग विकल्प जो है वो पूरी तरह से सही है। ग्यारहवां है द्विभाषी बच्चे, द्विभाषी यानी दो भाषाओं का नॉलेज रखने वाले बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी से बात करते समय प्रायः एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, यह क्या कहलाता है? यह होता है मित्रों संकेत बदलना, और इसको आपको याद करना पड़ेगा। बारहवां प्रश्न है, बच्चे अपने लिखने की शुरुआती यात्रा, जब वो लिखना शुरू करते हैं छोटे बच्चे, ठीक है, वो शुरुआती यात्रा उनके लिखने की आड़ी तिरछी रेखाएं बनाकर करते हैं। कभी वो आड़ी रेखाएं करते हैं, कभी तिरछी रेखाएं करते हैं। आड़ी का मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन बनाते हैं, ठीक है, पैरेलल लाइन, उस तरह से हॉरिजॉन्टल लाइन खींचते हैं। फिर कभी वो क्रॉस में लाइन खींचना सीखते हैं। ये चिन्ह क्या कहलाते हैं, मतलब इस तरह का जब उनको बना के सिखाया जाता है तो ये क्या कहलाता है? देखिए इसको आपको याद करना पड़ेगा। इसको कहते हैं कीरम कांटे, और या इसको कहा जाता है स्क्रिबलिंग। जब हम छोटे बच्चे होते हैं ना, तो छोटे बच्चों को कैसे सिखाते हैं, पेंसिल हाथ में पकड़ा लेते हैं, फिर कहते हैं चलो स्लीपिंग लाइन बनाओ। स्लीपिंग लाइन मतलब ऐसे आड़ी रेखाएं, ठीक है, फिर तिरछी रेखाएं खिंचवाते हैं उनसे। तो आड़ी और तिरछी रेखाएं क्यों क्यों खिंचवाते हैं? वो इसलिए सिखा सिखाते हैं कि बहुत सारे अक्षरों में उनका प्रयोग होता है, तो बच्चे का हाथ जब उस तरह से जमने लगता है तो बच्चा लेखन कार्य अच्छे से कर सकता है, और इसको कहा जाता है स्क्रिबलिंग। ख विकल्प सही है। तेरहवां है, मानव मस्तिष्क में सार्वभौमिक व्याकरण नियमों के एक समूह के रूप में होती है। यह एक विचार है, किसी के द्वारा कहा गया, वो ध्यान से सुनिए। मानव मस्तिष्क में सार्वभौमिक व्याकरण, सार्वभौमिक व्याकरण मतलब ऑटोमेटिक आने वाले जो व्याकरण के नियम हैं एक समूह के रूप में ये होते हैं। यह विचार किसने प्रतिपादित किया था? यह विचार किसने प्रतिपादित किया था? तेरहवें का घ होगा, ये नॉम चोमस्की ने। घ विकल्प सही होगा। चौदहवां है, चौदहवां प्रश्न देखेंगे मित्रों, एक पठन सामग्री को बारीकी से पढ़ने का क्या अर्थ है? कोई पठन सामग्री है उसको हम बारीकी से पढ़ रहे हैं तो उसका क्या अर्थ है? पठन सामग्री में है क्या, पठन सामग्री में है क्या, यह जानना, पठन में रुचि उत्पन्न करना। तो पठन सामग्री में है क्या मतलब बारीकी से पढ़ने का मतलब यह नहीं है कि कि उसमें उस सामग्री में है क्या, यह सिर्फ जानना। तो क्या हो सकता है? पठन में रुचि उत्पन्न करना, या विशिष्ट सूचना ढूंढना, या पठन सामग्री की प्रामाणिकता जांचना। क्या सही होगा, सबसे बेटर क्या होगा? तो मित्रों चौदहवें का ग होगा, विशिष्ट सूचना ढूंढना। यानी जो कोई पठन सामग्री हो होगी, जो कोई रीडिंग मटेरियल होगा जिसको हमें पढ़ना है, उस पठन को अगर हम बारीकी से कर रहे हैं, ध्यान दे करके पढ़ रहे हैं, तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यही है कि उसमें अगर कोई विशेष सूचना दी गई, कोई खास इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है, तो उसको पढ़ते समय हम फाइंड आउट कर सकें। अक्सर बच्चों को हम कोई लेसन पढ़ाते हैं, पाठ पढ़ाते हैं, तो हम कहते हैं ध्यान से पढ़ो और मैं उस पे उससे रिलेटेड कुछ प्रश्न पूछूंगा, आपको उनके उत्तर देना है। तो बच्चे क्या करते हैं, ध्यान दे करके पढ़ते हैं। या हम कुछ प्रश्न बना करके उनको दे दिए और वह उनके दी हुई पुस्तक के किसी पाठ से आधारित आधारित है, तो क्या करते हैं बच्चे, बच्चे उस पाठ को पढ़ेंगे और प्रश्नों के उत्तर ढूंढेंगे। पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन शिक्षार्थियों की उच्चारण तथा शब्द संपदा निर्माण में सहायता करता है? प्रश्न क्या है, फिर से एक बार रिपीट करता हूं। निम्नलिखित में से कौन शिक्षार्थियों की उच्चारण तथा शब्द संपदा निर्माण में सहायता करता है? मौन पठन शिक्षार्थियों के उच्चारण में और शब्द संपदा मतलब शब्दों की शब्दों का कोश बढ़ाता है, उनको शब्दों का ज्ञान बढ़ाता है। उच्चारण और शब्दों का ज्ञान कौन सी चीज बढ़ाती है? मौन पठन यानी साइलेंट रीडिंग, या शिक्षार्थियों के लिए सस्वर वाचन। सस्वर वाचन मतलब हम जो जिसको कहते हैं कि जोर से हम जब पढ़ते हैं तो उसको सस्वर वाचन कह सकते हैं। पाठ्य पुस्तक पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देना या सरसरी तौर पर पढ़ना, कौन सा चीज इसमें होगा, कौन सा विकल्प होगा, आप भी गेस करिएगा। पंद्रहवां का मित्रों ख विकल्प होगा, शिक्षार्थियों के लिए सस्वर वाचन।
शिक्षार्थियों के लिए जब सस्वर वाचन वो करते हैं तो उससे क्या होता है कि सस्वर मतलब बोल करके जब वाचन करते हैं, वाचन करना मतलब बोल करके पढ़ना, तो उससे क्या डेवलप होगा, उससे उनका उच्चारण शुद्ध होगा। क्योंकि जब उच्चारण करेंगे, उसको बोलेंगे, तो सामने वाला जो शिक्षक है या शिक्षिका है वो भी सुनेगा और उनमें करेक्शन करेगा अगर गलतियां कर रहे हैं वो, तो उससे उनका उच्चारण भी कहीं ना कहीं सुधरता है, वो खुद भी सुधारते हैं, बोलते हैं तो। और तीसरी दूसरी चीज क्या होती है, उनकी शब्द संपदा भी डेवलप होती है, क्योंकि उच्चारण के जरिए जब वो जो बोल करके कर पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं अर्थ ग्रहण भी थोड़ा बहुत होता है। आ जाइए सोलहवां, किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है कि बच्चे भाषा सीखने के लिए अनुकूल तथा समायोजन का प्रयोग करते हैं? फिर से मैं रिपीट करता हूं, किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है कि बच्चे भाषा सीखने के लिए अनुकूल तथा समायोजन का प्रयोग करते हैं? Stephen Krashen, B F Skinner, Jean पियाजे या नॉम चोमस्की? कौन है वो जिन्होंने यह बात कही थी? सोलहवें प्रश्न का मित्रों ग विकल्प सही है, जीन पियाजे ने कहा था। क्या कहा था? कि बच्चे जो है वो भाषा सीखने के लिए अनुकूल तथा समायोजन का प्रयोग करते हैं। ठीक है। सत्रहवां प्रश्न, बच्चों की मौखिक भाषा को विकसित करने में सहायता करने के लिए उनसे बातचीत करना क्या का एक महत्वपूर्ण घटक है? किसका महत्वपूर्ण घटक है भाई? बच्चों की मौखिक यानी ओरल लैंग्वेज यानी मौखिक लैंग्वेज डेवलप करने के लिए, उनकी बो, उनके बोलने की क्षमता को डेवलप करने के लिए उनसे बातचीत करना किस चीज का एक महत्वपूर्ण घटक है? प्रक्रिया लेखन उपागम है या गहन पठन है, उत्पादन लेखन उपागम है या प्रारंभिक साक्षरता है? तो सत्रहवें का घ विकल्प सही है मित्रों, प्रारंभिक साक्षरता। यानी हम कह सकते हैं कि बेसिक जो लर्निंग होती है उसमें बहुत सहयोगी होता है कि अगर हम जो बच्चे स्कूल पाठशाला नहीं जा रहे हैं उनसे घर के लोग धीरे-धीरे उनकी बात सुने और उनसे बातचीत यानी संवाद करने की कोशिश करें तो बच्चा बड़ों की बातों को सुनता है, गौर करता है और उनके अनुकूल अपनी टूटी-फूटी लैंग्वेज में आंसर देने की कोशिश करता है। इस तरह से उसकी भाषा डेवलप होती है और यह प्रारंभिक साक्षरता यानी बेसिक लर्निंग का एक महत्वपूर्ण घटक है, एक महत्वपूर्ण पार्ट है, हिस्सा है। प्रारंभिक यानी प्रारंभिक साक्षरता उसको हम दे रहे हैं इसके जरिए। अठारहवां प्रश्न देखते हैं मित्रों, यहां लिखा गया है निम्नलिखित में से कौन सी शब्द संपदा निर्माण की रणनीति नहीं है?
क विकल्प दिया गया है संदर्भ में शब्दों को परिभाषित करना, वर्णों की रूपरेखा बनाना, शब्द के भागों का विश्लेषण या संबद्धता स्थापित करना। देखिए, इनमें संदर्भ में शब्दों को परिभाषित करना, शब्दों को परिभाषित करना किसी संदर्भ में, यह शब्द शब्द निर्माण की रणनीति हो सकती है। वर्णों की रूपरेखा बनाना उनका, यह भी हो सकता है। शब्द के भागों का विश्लेषण करना यानी उनके उनके हिस्सों का विश्लेषण करना, उनको एक्सप्लेन करना, यह भी हो सकता है। लेकिन संबद्धता स्थापित करना यह शब्द निर्माण, शब्द संपदा निर्माण की रणनीति नहीं होती है। आगे आ जाइए तो घ विकल्प इसमें सही होगा। उन्नीसवां है लेखन है। लेखन क्या है? एक उत्पादक कौशल है या विशिष्ट विधा तक सीमित है, या एक ग्रहणशील कौशल है, या एक रेखीय प्रक्रिया है। नौवें का कौन सा विकल्प सही होगा? देखिए, न तो यह एक रेखीय प्रक्रिया है, न तो यह एक विशिष्ट विधा, यह कोई विधा नहीं होती है, बल्कि यह एक स्किल होता है। लेखन यानी राइटिंग, राइटिंग एक स्किल है। जैसे कौन-कौन सी स्किल यानी कौशल कौन-कौन से होते हैं? बोलना, पढ़ना, लिखना, सुनना, ये सब क्या है? ये सब स्किल है, कौशल है। तो लेखन जो है वह एक उत्पादक कौशल है, यानी कोई चीज सीख करके हमारे अंदर उत्पन्न हुआ है लेखन का कौशल, तो यह एक उत्पादक कौशल है, यानी किसी प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न हुआ कौशल है, तो इसलिए उत्पादक कौशल होगा। क विकल्प सही होगा। बीसवां और अंतिम प्रश्न है, भाषा का व्याकरण कब सबसे अच्छा सीखा जा सकता है? क है पठन सामग्री तथा संरचनाओं की पहचान को एकत्रित करके, या व्याकरणिक संकल्पनाओं का अलग से अभ्यास करके, या व्याकरणिक संरचनाओं को कंठस्थ करके, या संरचनात्मक उपागम को अपना करके। इसमें देखिए क विकल्प सही होगा। पठन सामग्री तथा संरचनाओं की पहचान को एकत्रित करके भाषा का व्याकरण सबसे अच्छी तरह से सीखा जा सकता है। जब हम पठन की सामग्री और उसकी संरचनाओं की पहचान को एकत्रित करते हैं, ठीक है, तो व्याकरण अच्छी तरह से सीखा जा सकता है। जब जो कुछ भी हम पठन सामग्री इकट्ठा किए हैं उसको हम पढ़ रहे हैं और उसकी संरचनाओं को बहुत बारीकी से जांच रहे हैं, तो उसमें आए हुए व्याकरणों को अच्छी तरह से हम सीख सकते हैं कि इसमें व्याकरण के जो तत्व हैं वो किस तरह से प्रयोग किए गए हैं। तो क विकल्प जो है वह पूरी तरह से सही होगा। तो मित्रों, आज का प्रैक्टिस पेपर सेट यहीं खत्म करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत आभार। अगली प्रैक्टिस पेपर सेट में मैं कुछ और रोचक प्रश्नों के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।